स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Swati में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed two year curriculum structure of Lucknow University में आपका जो सेमेस्टर फर्स्ट है और थर्ड है, इसके अंतर्गत आपके कौन-कौन से विषय आएंगे, ठीक है, फाइलें क्या कुछ बनेंगी, practicum work क्या कुछ रहेगा, viva कैसे देंगे आप, ये सारी चीज़ें हम part -3 और part -4 में बात करेंगे। क्योंकि हमने आपका जो B.Ed 2 ईयर करिकुलम है इसमें सेमेस्टर सेकंड और सेमेस्टर 4, जैसा कि अभी आपका सेकंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर चल रहा है, ठीक है, तो इसको मैंने लेकर के बात की हुई है। सेमेस्टर सेकंड के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है और सेमेस्टर 4 के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, जिसमें मैंने सभी पेपरों को लेकर के, सभी फाइलों को लेकर के, जो भी आपके viva होंगे, जो भी आपका असाइनमेंट वर्क रहेगा या प्रैक्टिकल वर्क रहेगा, उन सभी के बारे में, नंबरों के बारे में, ठीक है, आपके जो प्रैक्टिकल वर्क के जो नंबर अलग मिलते हैं और जो आपके कह सकते हैं जो आपके इंटरनल और एक्सटर्नल मार्क्स होते हैं, उन सभी के बारे में मैंने डिटेल से बात की हुई है। तो अगर आप B.Ed सेकंड सेमेस्टर में हैं या फिर B.Ed फोर्थ सेमेस्टर में हैं तो इसके लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें। वहाँ पर इस चैनल पर जो भी फाइलें अवेलेबल हैं, ठीक है, उन सभी के बारे में भी मैंने बताया हुआ है, तो वो वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सेमेस्टर फर्स्ट और थर्ड को लेकर के भी बात कर लेते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों की क्वेरी थी कि आप फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर का वीडियो भी बनाइए, ताकि हमें पता चल सके कि B.Ed 1st semester और थर्ड सेमेस्टर में भी कौन-कौन से विषय रहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम पूरी तरह से सेमेस्टर फर्स्ट को लेकर के बात करेंगे। इसके नेक्स्ट वीडियो में सेमेस्टर थर्ड को लेकर बात की जाएगी। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये आपका B.Ed 1st semester है। जब आप एंट्रेंस के बाद B.Ed 1st semester में जाएंगे, अगर बात करें हम लखनऊ यूनिवर्सिटी की, तो इसमें क्या कुछ आपके विषय रहेंगे, कितने नंबरों का आपका पूरा सेमेस्टर रहेगा, तो यहाँ पर हम डिटेल से बात कर रहे हैं। यहाँ पर अगर सेमेस्टर फर्स्ट की बात की जाए तो ये आपका कंपलसरी पेपर, अ, रहेंगे इसमें 3, ठीक है। ऑप्शनल पेपर आपको एक देना होगा। practicum work क्या कुछ है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सेमेस्टर फर्स्ट B.Ed की अगर बात की जाए तो कंपलसरी पेपर आपको 3 देने होंगे, ठीक है। ये कंपलसरी पेपर रहता है, इसमें कोई आपको चॉइस नहीं मिलेगी। इसमें आपका यहाँ पर देख पा रहे हैं पहला पेपर है philosophical and sociological perspective of education, यानी हिंदी की बात करें तो हिंदी में आप इसे शिक्षा के दार्शनिक एवं समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य नामक विषय से संबोधित करेंगे। पेपर 2 है साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन यानी शिक्षा और अधिगम के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य। पेपर थ्री है टेक्नोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन यानी शिक्षा के प्रौद्योगिकी परिप्रेक्ष्य। तो ये आपके तीन पेपर हो गए, ठीक है, जो कि कंपलसरी रहेंगे। बात की जाए हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज की, तो आप किसी भी लैंग्वेज में ये पेपर दे सकते हैं। अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो हिंदी में दे सकते हैं, अदरवाइज़ आप इंग्लिश में भी दे सकते हैं। बशर्ते आपको फ़ाइल वगैरह अगर आप हिंदी में हैं तो हिंदी में बनाएंगे और इंग्लिश में हैं तो आपको इंग्लिश में ही बनानी पड़ेगी। उसके बाद हमारा बी आएगा ऑप्शनल पेपर। दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कितने सारे ऑप्शनल पेपर दिए हैं, टोटल सिक्स दिए हुए हैं, ठीक है। लेकिन इसमें से आपको एक चूज़ करना होगा जो कि आपके कॉलेज की तरफ से आपको सजेस्ट किया जाएगा। आप चाहें तो खुद भी अपनी तरफ से चॉइस ले सकते हैं इन पेपरों के लिए, ठीक है। आपको फॉर्म फिलिंग करते समय इसी पेपर कोड को भरना होगा, आपके कॉलेज में ही बताया जाएगा। यहाँ पर ऑप्शनल पेपर दिया, student has to choose one paper, paper four के लिए। फर्स्ट है वैल्यू एंड पीस एजुकेशन यानी मूल्य और शांति की शिक्षा, ये विषय रहेगा। बी है इनोवेशंस इन एजुकेशन यानी शिक्षा में नवाचार। सी है अंडरस्टैंडिंग डिसिप्लिन्स यानी समझ या अनुशासन का जो अध्ययन या विषय होता है, इस विषय पर आपको मिलेगा पेपर। डी है reading and reflecting on texts, कहने का मतलब है जो वाचन यानी जो आप बोलते हैं और अनुशासन, इस विषय पर आपको मिलेगा पेपर। ई है एजुकेशन फॉर वेल बीइंग यानी भलाई के लिए जो शिक्षा होती है। एफ है अंडरस्टैंडिंग सेल्फ यानी स्वयं की समझ। तो इस तरह से आपके टोटल सिक्स पेपर रहेंगे जिसमें से आपको वन चूज़ करना होगा फॉर योर एग्ज़ाम यानी पेपर फोर के लिए। तो इस तरह से आपके टोटल अगर बात की जाए पेपरों की तो आपको चार पेपर देने होंगे। अब यहाँ पर मार्क्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए पेपर आपके दिए हुए हैं एट्टी प्लस ट्वेंटी। तो यहाँ पर जो आपका एट्टी है ये आपका एक्सटर्नल पेपर होगा, ठीक है। जैसे आपके एग्ज़ाम होते हैं तो वहाँ पर अगर आप एक्सटर्नल पेपर देने जाते हैं तो अस्सी नंबर का आपका पेपर रहेगा और बीस नंबर का आपका Assignment work रहेगा जो कि आपको कॉलेज की तरफ से दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं तीन विषय हैं जो कि बीस-बीस नंबर आप कमा सकते हैं Assignment work से। तो, तो अगर आप यहाँ पर Assignment work अच्छा करेंगे तो आपको बीस-बीस साठ नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। बाकी अस्सी में आप कितना गेन करते हैं ये आपके एक्सटर्नल एग्ज़ाम पर डिपेंड करता है।
इसके बाद यहाँ पर आप ऑप्शनल पेपर देख पा रहे हैं। यहाँ पर ऑप्शनल पेपर 50 नंबर का होता है, जिसमें से 40 आपका एक्सटर्नल रहेगा और जो 10 नंबर है ये आपका Assignment work के लिए रहेगा। इसमें से आप पेपर एक चूज़ करेंगे। इस तरह से आपके 400 नंबरों का टोटल ये पेपर रहेगा, ठीक है। उसके बाद आएगा सी practicum work, यानी ये जो व्यवहारिक कार्य होता है इसमें आप क्या कुछ फाइलें तैयार करेंगे। जो आपका practicum work रहता है, देखिए कितने नंबरों का है, 50 नंबर इसमें आपको कमाने हैं, ठीक है। ग्रेड की बात की जाए आपको A B C D grade भी मिलेगा कुछ फाइलों पर। यहाँ पर हम पहला देखेंगे, पहला है आपका practicum work educational psychological practical. जो आपका साइकोलॉजिकल प्रैक्टिकल होगा साइकोलॉजी का, ठीक है, ये आपके रिलेटेड रहेगा 6 प्रैक्टिकल पर। आपको 6 प्रैक्टिकल कराए जाएंगे, इस पर मैंने फ़ाइल बताई हुई है, ठीक है। 6 प्रैक्टिकल हिंदी और इंग्लिश दोनों में मैंने बताया हुआ है। अगर आप B.Ed 1st semester में जाएंगे, ठीक है, एंट्रेंस के बाद, तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करना, आपको ये पूरी फाइल प्रॉपर तैयार मिलेगी, कैसे क्या कुछ बनाएंगे, मैंने सब कुछ एक एक चीज़ें हिंदी और इंग्लिश दोनों में डिटेल में बात की हुई है। उसके बाद सेकंड पॉइंट आएगा आपका कम्युनिटी इंगेजमेंट। ये जो होता है कम्युनिटी इंगेजमेंट, ये आपका सामुदायिक या सामाजिक, अ, जो कार्य होते हैं, ठीक है, समुदाय में रहकर आप लोगों के साथ, अ, क्या कुछ चीज़ें देखते हैं, जो भी कार्य करते हैं समाज की भलाई के लिए, समुदाय के लिए, तो उससे संबंधित आप एक फ़ाइल बनाएंगे। इसको भी मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में बताया हुआ है, इसे भी आप चैनल की प्लेलिस्ट में जा कर के बना सकते हैं, वहाँ से समझ भी सकते हैं। फिर आपका थर्ड practicum work में आएगा 1 week observation of teaching of regular teachers school and report writing at least 24 lessons. यहाँ पर आपको ऑब्जर्वेशन देना होगा, ऑब्जर्वेशन आप करेंगे, ठीक है। जब आप B.Ed 1st sem में होंगे तो आपको ऑब्जर्वेशन करना होगा 1 वीक का, एक सप्ताह का ऑब्जर्वेशन आपको कराया जाएगा, जहाँ पर आपको 24 ऑब्जर्वेशन तैयार करने होंगे, उस पर आपको फ़ाइल तैयार करनी होगी। तो यहाँ भी आप टेंशन लेने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, ये फ़ाइल भी पूरी तरीके से हिंदी और इंग्लिश में बताई जा चुकी है। आप चैनल की प्लेलिस्ट चेक करें, वहाँ से चीज़ों को समझें। उसके बाद लास्ट आएगा library visit of school and report writing. आपको लाइब्रेरी यानी जो विद्यालय की पुस्तकालय होगी, ठीक है, आप लाइब्रेरी का विज़िट करेंगे। मान लीजिए अगर आपके विद्यालय में लाइब्रेरी नहीं है तो आपको कॉलेज की तरफ से कहीं और जो है लाइब्रेरी विज़िट के लिए भेजा जाएगा। वहाँ पर आप लाइब्रेरी का पूरी तरह से विज़िट करेंगे, निरीक्षण करेंगे, देखेंगे कि लाइब्रेरी में कौन-कौन सी पुस्तकें हैं, क्या कुछ अध्ययन की सुविधा है, इन सभी पर आप रिपोर्ट यानी प्रतिवेदन तैयार करेंगे। इस पर भी मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में फ़ाइल बताई हुई है। तो फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले खुश हो जाएं कि यहाँ पर जितनी भी मैंने फ़ाइल बताई हुई है वो सभी हमारे चैनल पर अवेलेबल है, वहाँ पर जा कर के आप इन चीज़ों को तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर बात हो गई practicum work को लेकर के, जो कि आपका 50 नंबर का रहेगा और ग्रेड जिस भी फाइल में देने का सिस्टम है वहाँ पर आपको ग्रेड मिलेगा। उसके बाद डी ऑप्शन है प्रोफेशनल डेवलपमेंट, आपका व्यावसायिक विकास कितना रहा है, ठीक है, आपका प्रोफेशन क्या कुछ बताता है। जैसे पहला है क्लासेस ऑन पर्सनालिटी डेवलपमेंट, यानी कक्षा में आपका व्यक्तित्व विकास या व्यवहार किस तरह से रहा है, आप प्रॉपर क्लास अटेंड किए हैं या नहीं, ठीक है, आपकी अटेंडेंस वगैरह का क्या कुछ रही, एग्ज़ाम कैसे क्या कुछ दिए हैं आपने, तो उस पर आपको ग्रेड दिया जाएगा। सेकंड है classes in music, drama, craft, physical education, yoga, disaster management, gardening. तो ये पार्ट जो आपका है वो चारों सेमेस्टर में रहता है, क्योंकि ये ग्रेड का है पार्ट, ठीक है, इसमें आपको ग्रेड दिए जाएंगे और इसमें आपको फाइलें वगैरह बताई जाएंगी, क्राफ्ट वगैरह बनवाया जाएगा, ठीक है। अगर आपको म्यूज़िक का शौक़ है तो उसके लिए आप चूज़ करेंगे ड्रामा, क्राफ्ट, फिज़िकल एजुकेशन के लिए फाइलें, ये सभी मैंने लगभग इसमें से आपकी जो फिज़िकल एजुकेशन है, योगा है, डिज़ास्टर मैनेजमेंट, गार्डनिंग, इन सभी को लेकर भी मैंने बताया हुआ है। तो इसके लिए भी आप चैनल की प्लेलिस्ट चेक करें। इस तरह से यहाँ पर जो आपका B.Ed 1st Semester रहेगा, ठीक है, वो आपका टोटल 400 नंबरों का रहेगा। अब आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से इन नंबरों में आप जो है फाइनल मार्क्स बना सकेंगे। तो इस तरह से ये नंबर जो रहेंगे वो आपके परसेंटेज के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। यहाँ पर B.Ed 1st Semester में मैंने सभी पेपरों को बता दिया है कि कौन से कंपलसरी पेपर हैं, ऑप्शनल पेपर में आप किस तरह से चूज़ करेंगे और कितने क्या कुछ नंबर और फाइलें हैं। जो भी फाइलें थी वो मैंने बता दी है, ठीक है। तो इस तरह से B.Ed 1st Semester आपके लिए आसान मैंने बना दिया है। अब आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से इसको अच्छे से क्लियर करते हैं। दोस्तों यहाँ पर बात हो गई B.Ed 1st Semester की। इसी तरह मैंने सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर को लेकर के भी बात की हुई है। तो यहाँ पर हम रुकेंगे। इसके नेक्स्ट वीडियो की बात की जाए तो हम सेमेस्टर थर्ड को लेकर के पूरी तरह से बात करेंगे, तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा, वो आपके लिए भी काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching this video.